Hello students, KD the mathtuber channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम बात करेंगे determinant के पार्ट नंबर 9 में singular and non singular matrix की और Inverse Matrix को कैसे निकालते हैं और इसकी क्या-क्या इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, ये सब। तो आप सभी videos में लास्ट तक बने रहें। तो स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर है अव्युत्क्रमणीय एवं व्युत्क्रमणीय आव्यूह। अब देखिए ये क्या होता है सिंगुलर एंड नॉन सिंगुलर। जैसे कि आपको मान लो कोई मैट्रिक्स दी हुई है, अब वो कोई भी हो सकती है, जैसे कि मान लो A one one, A one two, A one three, A two one, A two two and A two three, A three one, A three two and A three three. तो इसमें से कुछ भी हो सकती है। तो अब जैसे कि मान लो ये कोई थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है। अब अगर मान लो ये अव्युत्क्रमणीय होगी तो उसके लिए देखिए क्या है, यहाँ पर अब दो प्रॉपर्टीज आपको ध्यान में रखनी है। अब अगर आप इसका आव्यूह का सारणिक यानी मॉड ए निकालेंगे, जिसको determinant ऑफ ए बोलते हैं, तो अगर आपने इसका जैसे determinant ऑफ ए निकाला और वो अगर मान लो यहाँ पर जीरो आ जाता है तो ये तो आपका मैट्रिक्स हो जाएगा यहाँ पर सिंगुलर यानी अव्युत्क्रमणीय। तो ऐसा आव्यूह आप क्या कहेंगे कि ये अव्युत्क्रमणीय आव्यूह है। और ऐसी कंडीशन में यहाँ पर ये ध्यान रहे कि जो ए इनवर्स है वो ऐसे मैट्रिक्स का एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो यहाँ अपना आ जाएगा A inverse does not exist. जबकि दूसरी तरफ अगर आपने जैसे मॉड ए निकाला और वो मॉड ए मान लो नॉन जीरो आ जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में वो मैट्रिक्स आपकी हो जाएगी नॉन सिंगुलर, जिसको कि अपन कहते हैं यहाँ पर व्युत्क्रमणीय। ठीक, तो ये पोजीशन है इसमें। तो आपको ये देखना है कि मॉड ए की सिचुएशन क्या है, जिसको determinant ऑफ ए बोलते हैं। और अगर वो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स आ जाता है तो वहाँ अपन ए इनवर्स को निकाल सकते हैं और वो एग्जिस्ट करेगा। तो यहाँ पर देखिए कई बार तो क्या है कि मैट्रिक्स दे के डायरेक्ट यही पूछ लिया जाता है कि इसका ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, determinant ऑफ ए निकालना है। अगर जीरो आए तो वो एग्जिस्ट नहीं करेगा और नॉन जीरो आए तो एग्जिस्ट करेगा। कैसे, इसके एग्जाम्पल देखते हैं दोनों के। तो यहाँ चलिए मैं कोई क्वेश्चन ले लेता हूँ। कोई मैंने मैट्रिक्स ले ली यहाँ पर आपकी कि two three one and three by two. तो अब हमें पता लगाना है कि इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा।
तो सबसे पहले मैंने बताया था इसका determinant निकालते हैं, यानी सारणिक निकालते हैं, तो वो कैसे आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई से आएगा। तो दो का तो आपका थ्री बाई टू में होना है, बीच में माइनस आती है, वन का थ्री से। तो आप देख सकते हैं कि यह थ्री माइनस थ्री यानी ज़ीरो हो रहा है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि it is a singular matrix. तो ये कैसा मैट्रिक्स हो जाएगा स्टूडेंट, सिंगुलर मैट्रिक्स। और यहाँ इसका ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, यानी A inverse does not exist, यानी ए इनवर्स विद्यमान नहीं है। चलिए एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं नॉन सिंगुलर का भी। तो अब की बार जैसे कि मैंने एग्जाम्पल ले लिया है यहाँ पर टू थ्री वन फोर, ठीक, कोई भी लेके आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ चलिए इसका determinant निकालते हैं। तो आप जानते हो वही क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, टू फोर जा एट माइनस थ्री वन जा थ्री, ये आ गया फाइव जो कि नॉन ज़ीरो है, और नॉन ज़ीरो है तो आप देख सकते हैं कि ये जो है आपका it is a non singular matrix. तो ये अपना क्या हो जाएगा, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स हो जाएगा। और ऐसी कंडीशन में यहाँ पर ए इनवर्स है जो वो क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। क्लियर स्टूडेंट? तो ये पूरी पिक्चर है इसकी। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट पॉइंट पर। यहाँ पर एक हेडिंग है inverse of a square matrix, यानी किसी वर्ग आव्यूह का प्रतिलोम कैसे ज्ञात करेंगे, चलिए वो चेक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक सिचुएशन ले ली है कि माना ए व बी कोई दो समान कोटि के वर्ग आव्यूह हैं। कोई ए और बी अपन क्या ले ले रहे हैं यहाँ पर, समान कोटि के वर्ग आव्यूह। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि order of A is equal to यहाँ पर ऑर्डर ऑफ बी है। क्लियर? ये तो अब देखिए इसमें होता क्या है कि अगर मान लो आपने ए और बी का मल्टीप्लाई किया और किसी ने बी का ए से किया और इन दोनों ही सिचुएशन में आई आ जाता है, यानी आइडेंटिटी मैट्रिक्स आ जाता है, तो ऐसी सिचुएशन में अपन बी को ए इनवर्स कहते हैं, यानी बी को अपन ए का प्रतिलोम कह सकते हैं। क्लियर? यहाँ पर ये ध्यान रहे कि जिस तरह से बी ए का ए इनवर्स है उसी तरह से ए भी बी का इनवर्स है। क्लियर? तो यहाँ से एक पिक्चर ये निकल के ये आती है कि अगर ए का हम ए इनवर्स से इंटू करें या ए इनवर्स का मल्टीप्लाई ए से करें तो इन दोनों ही सिचुएशन में हमको क्या मिलेगा, आई मिलेगा। तो ये कंडीशन है। अब अपन देखते हैं इसकी कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी। तो इसकी प्रॉपर्टीज में सबसे पहले देखिए यहाँ पर अगर मान लो ए और बी का यहाँ पर अगर मल्टीप्लाई आई आ रहा है, यानी ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स हैं, तो हमेशा आप ध्यान रखें कि ए और बी के सारणिकों का गुणनफल जो है वो 100% एक ही आएगा। क्लियर? तो ये आप क्वेश्चंस में भी इसको यूज कर सकते हो। दूसरी चीज, यहाँ पर अगर ए बी का होल इनवर्स किया जाए तो ये रिवर्सल लॉ यहाँ अप्लाई होता है, जिसको कि मैंने इसका proof भी कराया था एक वीडियो में। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ जाके आप बाकी वीडियोस भी देख लें, जिससे कि ऐसी proof जो मैंने कराए थे वो सभी आपको मिल जाएं। तो ए बी का होल इनवर्स जो है वो आपका हो जाता है B inverse into A inverse. ऐसे ही अगर मान लो कोई आपसे ए इनवर्स कहता है तो ए इनवर्स निकालने के लिए adjoint A upon mod A की ट्रिक भी लगाई जाती है, जो कि एक इम्पोर्टेंट फॉर्मूला है ए इनवर्स के लिए। आगे चल के अपन इससे एग्जाम्पल भी कई सॉल्व करेंगे और देखते हैं क्या क्या प्रॉपर्टी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है अपनी कि ए इनवर्स जो है वो अद्वितीय यानी यूनिक होता है। अब देखिए इसका क्या मतलब है कि ए इनवर्स यूनिक होता है, यानी किसी भी आव्यूह के दो ए इनवर्स नहीं हो सकते। यानी कहने का मतलब यह है कि कोई भी आव्यूह जैसे ए है तो उसका जो प्रतिलोम होगा वो फिक्स एक ही होगा। क्लियर? यानी कहने का मतलब किसी भी आव्यूह के दो प्रतिलोम नहीं हो सकते या कोई भी प्रतिलोम आव्यूह किसी दूसरे का व्युत्क्रमणी नहीं हो सकता। तो ये आप यहाँ पर ध्यान रखें कि प्रत्येक आव्यूह अपना पर्टिकुलर ए इनवर्स रखता है अगर वो दो बातों का पालन करे। कौन कौन सी? एक तो वो वर्ग आव्यूह हो और दूसरी उसका जो मॉड ए है वो नॉन जीरो हो। अगर ये दोनों शर्तें का पालन हो रहा है तो 100% प्रत्येक आव्यूह का एक अद्वितीय प्रतिलोम आव्यूह विद्यमान रहता है। क्लियर स्टूडेंट्स? आगे देखते हैं अपन इसी में अगली प्रॉपर्टी अपनी क्या है। जैसे कि अगर मान लो कभी भी अपन ए इनवर्स का ट्रांसपोज करें और अगर ए ट्रांसपोज का इनवर्स करें तो ये दोनों वैल्यू सेम ही रहती हैं। आगे चलेंगे। अगली प्रॉपर्टी हमारी, कभी भी जैसे कि ए की पावर एन कोई वैल्यू है और आपने उसका इनवर्स निकाला, जबकि दूसरे ने पहले ए इनवर्स निकाल के होल पावर एन करी, तो ये दोनों वैल्यू हमेशा सेम ही आएंगी। यहाँ पर ये ध्यान रहे एन बिलोंग्स टू एन है, यानी एन एक नेचुरल नंबर है। क्लियर? अगली प्रॉपर्टी अपनी कि अगर किसी मैट्रिक्स के दो बार इनवर्स किया जाए, यानी इनवर्स का भी इनवर्स, तो वो वैल्यू अपनी लौट के ए ही आ जाती है।
आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी, अगर ए इनवर्स का determinant निकालें तो ये वन अपॉन मॉड ए के इक्वल होता है। क्लियर स्टूडेंट? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज थी। अब मैं सीधे आपको ले चलता हूँ क्वेश्चंस पर। यहाँ एक क्वेश्चन है अपने पास कि इसका ए इनवर्स निकालना है, तो देखते हैं अपन। यहाँ टू क्रॉस टू की एक मैट्रिक्स दी हुई है जिसका कि आपको निकालना है ए इनवर्स। तो कैसे निकलेगा? फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि ए इनवर्स के लिए adjoint ए पहले निकालना पड़ता है और उससे पहले भी मॉड ए। मॉड ए से ये पता चल जाता है कि ये इसका इनवर्स आ भी सकता है या नहीं आ सकता। तो हमेशा ध्यान रखें, adjoint निकालने से पहले आप हमेशा पहले मॉड ए निकालें। तो यहाँ देखते हैं मॉड ए क्या होगा। ये आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व माइनस फाइव, ये आपका सेवन हो गया। अब आपको निकालने हैं यहाँ adjoint ए। Adjoint ए के लिए क्या करते हैं, जैसे ये चार एलिमेंट हैं तो चारों के cofactor निकलेंगे, यानी सेकंड C one one, C one two, C two one and C two two. तो देखते हैं ये क्या होंगे। जहां जोड़ने पर सम यानी इवन आ रहा है वहां प्लस आएगा और विषम में माइनस। तो सी वन वन पहली रो और पहला कॉलम छोड़ के आपका सिक्स आ रहा है। सी वन टू पहली रो और दूसरा कॉलम छोड़ के अपना वन आ रहा है। सी टू वन दूसरी रो और पहला कॉलम छोड़ के फाइव आ रहा है। सी टू टू दूसरी रो और दूसरा कॉलम छोड़ के टू आ रहा है। ये कुछ सिचुएशन है। अब इसमें करना क्या है स्टूडेंट, देखिए कल मैंने आपको बताया था कि यहाँ अपन करते क्या है, एक cofactor Matrix निकालते हैं जिसको कि अपन सी आई जे से डिनोट करते हैं। ये क्या होती है आपकी छः माइनस एक माइनस पाँच दो हो जाएगी। और adjoint ए निकालने के लिए अपन क्या करेंगे कि इसका करेंगे यहाँ ट्रांसपोज। तो ट्रांसपोज के लिए क्या करते हैं, रो को कॉलम में बदलना है, six minus one minus five two. तो इस तरह ये तो हुआ adjoint ए। अगर किसी स्टूडेंट को adjoint ए नहीं निकालना आता है तो वो इससे रिपीट करके समझ सकता है, खुद भी आप नंबर अलग अलग लेके देखें। अब चलते हैं सीधे ए इनवर्स पर जो पूछा गया है। तो ए इनवर्स की डायरेक्ट ट्रिक मैंने आपको बताई थी। ए इनवर्स की डायरेक्ट ट्रिक होती है adjoint A upon mod A. तो यहाँ आप देख सकते हो मॉड ए कितना था, मॉड ए ऊपर आपने निकाला सेवन था तो ये वन अपॉन आ जाएगा। और adjoint ए के लिए अभी आपने निकाला है ये six minus five minus one two, clear. तो ये वैल्यू आ गई हमारी किसकी, ए इनवर्स की। क्लियर स्टूडेंट? तो ये हो गई हमारी A inverse two cross two की। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि थ्री क्रॉस थ्री का ए इनवर्स कैसे निकालते हैं।
तो यहाँ स्टूडेंट ए इक्वल ये कोई मैट्रिक्स दी हुई है और अपने को ए इनवर्स की वैल्यू यहाँ पर पूछी है। तो देखते हैं अब थ्री क्रॉस थ्री का ए इनवर्स कैसे निकालेंगे। सबसे पहले बात वही कि मॉड ए निकालना है कि कहीं भाई ये जीरो तो नहीं आ रहा, क्योंकि जीरो आते ही आगे आपको फिर कुछ निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर। तो मॉड ए के लिए ये मैंने फर्स्ट रो ले ली आपकी वन और वन की ये रो कॉलम छोड़ देंगे तो यहाँ आपका बचेगा या क्रॉस मल्टीप्लाई फोर फोर या सिक्सटीन माइनस नाइन, बीच वाले का साइन चेंज करेंगे, ये रो कॉलम छोड़ देंगे तो वन का फोर में फोर और थ्री बन जा थ्री, पीछे वाले को ये प्लस में लेना है अपने को, और यहाँ रो कॉलम छोड़ देंगे तो ये थ्री बन जा थ्री माइनस फोर बन जा four, sixteen minus nine seven बन जा सेवन हो गया, फोर माइनस थ्री वन का थ्री में माइनस थ्री और थ्री माइनस फोर माइनस वन का थ्री में माइनस थ्री। और आप देख सकते हैं मॉड ए यहाँ वन आ रहा है जो कि एक नॉन जीरो वैल्यू है, इसका मतलब कि इसका ए इनवर्स आएगा। अब ए इनवर्स कैसे आएगा उसके लिए देखिए यहाँ पर कितने एलिमेंट है, नौ एलिमेंट है, तो इन सभी के पहले को फैक्टर आएंगे C one one, C one two, C one three, C two one, C two two, C two three, और थर्ड रो के आपके हो गए C three one, C three two and C three three. और जहाँ भी अब जोड़ने पर सम आ रहा है, जैसे ये एक और एक दो सम हो रहा है, इवन आ रहा है तो वहाँ प्लस आना है और विषम में माइनस। तो ये आपके साइन है, आप भले ही इनको डायरेक्ट याद भी रख सकते हैं। तो अब सीधा स्टेट करेंगे अपन क्वेश्चन पर। तो सी वन वन पहली रो और पहला कॉलम छोड़ के यहाँ अपना बच रहा है ये सिक्सटीन माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये आपका हो गया सेवन, क्लियर। अब ये है सी वन टू, पहली रो और दूसरा कॉलम छोड़ के फोर वन जा फोर माइनस थ्री, ये आपका माइनस वन आ गया। सी वन थ्री पहली रो और तीसरा कॉलम छोड़ के ये थ्री वन जा थ्री माइनस फोर वन जा फोर माइनस वन हो गया। सी टू वन दूसरी रो और पहला कॉलम छोड़ के ये थ्री फोर जा ट्वेल्व माइनस थ्री थ्री जा नाइन माइनस थ्री आ रहा है यहाँ पर। सी टू टू दूसरी रो और दूसरा कॉलम छोड़ के अपना वन फोर जा फोर माइनस थ्री वन जा थ्री यानी वन, और सी टू थ्री यानी दूसरी रो और तीसरा कॉलम छोड़ के ये वन का थ्री में थ्री माइनस थ्री यानी ज़ीरो। सी थ्री वन तीसरी रो और पहला कॉलम छोड़ के ये थ्री इंटू थ्री हो जाएगा आपका नाइन माइनस ट्वेल्व यानी माइनस थ्री हो जा रहा है यहाँ पर। और ये सी थ्री टू तीसरी रो और दूसरा कॉलम छोड़ेंगे तो वन का थ्री में ये थ्री माइनस थ्री ये जीरो हो रहा है आपका।
सी थ्री थ्री तीसरी रो तीसरा कॉलम छोड़ के वन का फोर में फोर माइनस थ्री यानी वन। तो ये कुल मिला के cofactor की सिचुएशन है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर adjoint ए की और उससे पहले cofactor Matrix, जिसको कि डिनोट करते हैं सी या सी आई जे से। तो cofactor Matrix के लिए स्टूडेंट सिंपल है, आपको बस यही जो निकले हैं आपके वो आपको उस एलिमेंट की जगह रख देना है। तो पहली रो ये रही आपकी seven minus one minus one, दूसरी रो ये है अपनी माइनस थ्री वन और ज़ीरो, तीसरी रो आपकी माइनस थ्री ज़ीरो वन। और अब अपन इसका निकालेंगे यहाँ पर adjoint. तो adjoint के लिए मैंने बताया था ज़्यादा कुछ नहीं करना, ट्रांसपोज है तो ये रो को किस में बदलना है, कॉलम में। Seven minus one minus one minus three one zero हो गया और ये माइनस थ्री ज़ीरो वन। अब आप निकालेंगे एट लास्ट ए इनवर्स, जिसका कि फॉर्मूला आप सभी जानते हो, adjoint A upon mod A. तो यहाँ मॉड ए आपका बनाया था ये आपका, तो इसका तो कोई फर्क नहीं, जो adjoint है वही अपना आंसर हो जाएगा। Seven minus three minus three minus one one zero and minus one zero one. तो ये आपका निकला ए इनवर्स। क्लियर स्टूडेंट? तो ये था हमारा पार्ट नंबर 9 जो कि इम्पोर्टेंट पार्ट था। इसमें हमने ए इनवर्स और इसकी प्रॉपर्टीज़ देखी जो कि कई कंपटीशंस और बोर्ड एग्जाम में काम आती हैं। तो स्टूडेंट्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को शेयर करें और इस चैनल पर अगर आपको बाकी videos भी देखने हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके प्लेलिस्ट की लिंक देख सकते हैं। Thanks for watching.